हेलो जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent यूट्यूब चैनल पे। साथियों आज की डेट है 27 अगस्त 2022, लेकिन हम सॉल्व करने वाले हैं 26 अगस्त 2022 के आईटी के छात्रों ने जो पेपर दिया उसको यहाँ पर सॉल्व करने वाले हैं। पहला क्वेश्चन आईटी के छात्रों ने भेजा, जो कि ये ध्यान रखिएगा आईटी सेकेंड ईयर का है। सेकेंड ईयर के जितने भी छात्र इलेक्ट्रीशियन ट्रेड से गए थे एग्जाम देने, कुछ छात्रों ने भेजा और उसी को यहाँ पर सॉल्व करने वाले हैं। पहला क्वेश्चन जिसमें पूछा जा रहा है कि रोटरी स्विच के किस प्रकार के डिजाइन का चरित्र यहाँ पर सचित किया गया है। मतलब यहाँ पर जो आपका दिखाया जा रहा है चित्र में, ये कौन सा यहाँ पर उपकरण है, इसका आपको नाम बताने का है। देखिए आगे का जो ये सिरा, ये आपका सिक्के के नुमा है और इसको यहाँ पर जाना जाता है सिक्के के स्लाट के नाम से। Option number C correct answer हो जाता है। बाकी अदर यहाँ पर क्वेश्चन जो भेजा गया था जिसमें यहाँ पर रेक्टिफाइड डायोड से पूछा गया था, तो जो छात्र यहाँ पर बी ऑप्शन मारे होंगे उनका बी ऑप्शन सही हो जाता है। एक और क्वेश्चन था जो कि ये क्वेश्चन आपका ये भी अल्टरनेटर से था, ये आपका जो पूछा गया था करंट के अंतर्गत यहाँ पर फील्ड एक्साइटेशन से पूछा गया था, तो इसमें जो छात्र ए मारे होंगे उनका ए ऑप्शन सही हो जाता है। अगला क्वेश्चन था साथियों, इसमें भी आपका कुछ इस तरह का पूछा गया था कि डीसी जनरेटर से, ठीक है, ये आपका जो यहाँ पर इंसुलेशन उसके अंतर्गत पूछा गया था, तो जो छात्र इसमें मारे होंगे ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, ये देखभाल कार्यरत और यहाँ पर उच्चा जो ज़्यादा यहाँ पर दिनों तक चलता है इसके कारण ये किया जाता है, तो ऑप्शन नंबर उनका डी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। आगे देखिए अगले क्वेश्चन को, जिसमें अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि डीसी जनरेटर के जो फील्ड कॉइलें होते हैं उसका मुख्य उद्देश्य क्या होता है। इसका मुख्य उद्देश्य होता है जो पोल मैग्नेट होते हैं वो उसके कार्य के अनुसार इसका फ्लक्स प्रदान करना। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर इसमें हो जाता है। आगे देखिए अगले क्वेश्चन को, जो कि अगला क्वेश्चन आईटी के छात्रों ने भेजा कि रेक्टिफाइड डायोड मध्य कन्वर्टर जो होता है वो यहाँ पर आ, इसमें जो यहाँ पर क्वेश्चन इन्होंने लिखा ये यहाँ पर सही नहीं है, तो इसको हम छोड़ देते हैं क्योंकि यहाँ पर समझ में ही नहीं आ रहा है क्वेश्चन, तो इसका आंसर क्या बताया जाए। बाकी जो छात्र इसमें मारे होंगे ए ऑप्शन, उनका यहाँ पर ए ऑप्शन गलत होगा, यहाँ पर सही होगा बी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन जो आईटीआई के छात्रों ने भेजा, इसमें पूछा जा रहा है कि यहाँ पर which material in use for starting resistance of DC starter, मतलब कि यहाँ पर कह रहे हैं कि डीसी स्टार्टर के जो मध्य जो स्टार्टिंग रेजिस्टेंस होता है उसके यहाँ पर कौन सा मटेरियल उपयोग में लाया जाता है, जिसमें उपयोग में लाया जाता है यूरेका। और इसमें जो आपका दिया गया ऑप्शन नंबर ए दिया गया यूरेका, ध्यान रखिएगा ए ऑप्शन आपका सही हो जाता है। आगे देखते हैं अगले क्वेश्चन को। अगला क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि भारी भार के अचानक भारित करने के लिए किस प्रकार की डीसी मोटर का उपयोग किया जाता है। इसमें किया जाता है साथियों कम्युलेटिव कंपाउंड मोटर का।
जो ऑप्शन में यहाँ पर आपको डी देखने को मिलता है करेक्ट आंसर। आगे देखिए अगले क्वेश्चन को, जिसमें अगला क्वेश्चन यहाँ पर ITI के छात्रों ने भेजा कि सर इसमें पूछा गया था कि good morning, nice to meet you, how have you been, an explain आप, और यहाँ पर दिया गया था मतलब कि गुड मॉर्निंग आपसे मिलकर अच्छा लगा, आप कैसे हैं हैं और इसके उदाहरण क्या हो सकते हैं। देखिए इसका यहाँ पर क्या मतलब होता है, एक यहाँ पर संगठन से होता है और यहाँ पर आपका डी ऑप्शन बिल्कुल मैच कर रहा है। डी ऑप्शन जो छात्र मारे होंगे डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाता है। आगे देखिए अगले क्वेश्चन को, जिसमें अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए और यहाँ पर दिया गया क्या यहाँ पर क्वेश्चन में कि इमेजिन यू हैव और यहाँ पर रिक्त स्थान है A B C company as craftsman और आगे यहाँ पर खाली स्थान and email to be send to your यहाँ पर जो सुपीरियर है उनके अंतर्गत यहाँ पर भेजा गया था सुपरवाइजर। तो देखिए इसमें आपका क्या भरा जाएगा, ज्वाइन राइट, ये आपका सही हो जाता है डी, ये आपका एम्प्लॉयबिलिटी स्किल से था। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था कि सही विकल्प की पहचान करें और अवस्थित शब्दों को पुनर्व्यवस्थित करें और दो प्रक्रिया संचार रास्ता का एक यहाँ पर इस तरह यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया था। तो इसमें आपका संचार एक दो तरह की प्रक्रिया है, ये आपका यहाँ पर सही हो जाएगा बी ऑप्शन। आगे देखिए अगला क्वेश्चन जो इन्होंने भेजा, जो कि यहाँ पर पूछा गया था कि आ, छुट्टी पत्र, ठीक है, लिखना खाली स्थान आ, का हिस्सा, ये किसका हिस्सा है? ये जो हिस्सा है साथियों एक औपचारिक कार्यस्थल का हिस्सा है। ऑप्शन नंबर ए हमारा सही हो जाता है। आगे देखिए अगले क्वेश्चन को, जिसमें अगला क्वेश्चन यहाँ पर कहा जा रहा है कि रिक्त स्थानों की पूर्ति करें। यहाँ पर जो रिक्त स्थान है, जैसे कि लिखा गया यहाँ पर खाली स्थान और नोट टू बी, यहाँ पर खाली स्थान टू the न्यूवे यहाँ पर, तो इसमें आपको क्या भरना है, इसमें आपको भरना है राइट और यहाँ पर जो यहाँ पर आपका सी दिया गया ये बिल्कुल सही हो जाता है, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाता है। अगला क्वेश्चन जो इन्होंने भेजा, इसमें यहाँ पर पूछा गया था कि टेबल तार, सॉकेट केबल और हथौड़े कील पाइप, मोटर, रेफ्रिजरेटर खाली स्थान के उदाहरण, ये किसके उदाहरण है? तो साथियों ये जो आपका उदाहरण है नामकरण शब्द के, अर्थात नेमिंग वर्ड है, ये आपका सही हो जाता है डी। अगले क्वेश्चन को देखिए, जो कि अगला क्वेश्चन इन्होंने भेजा कि रिक्त स्थानों की पूर्ति करें। जो आपका रिक्त स्थान यहाँ पर जैसे कि दिया गया है कि come tomorrow and fix the door no this sentences, क्या आप इस सेंटेंस का जानते हैं ये कौन सा यहाँ पर सेंटेंस है? तो ये दोस्तों इम्परेटिव है, कौन सा इम्परेटिव सेंटेंस है, ये आपका सही हो जाता है बी। चलिए आगे देखिए अगले क्वेश्चन को, जो कि अगला क्वेश्चन इसमें पूछा गया था कि कृपया सूचित किया जाए कि वार्षिक स्टाफ बैठक खाली स्थान को होने वाली एक नंबर, ये जो होता है ये पुष्टि आयोजित होता है। ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल मैच कर रहा है, डी ऑप्शन हम करेक्ट आंसर मारेंगे। अगला क्वेश्चन साथियों इसमें पूछा गया था कि यहाँ पर रिक्त स्थानों की पूर्ति करें। ये क्वेश्चन शायद ऊपर था, जिसमें यहाँ पर आपको प्ले और गिव यहाँ पर भरना था। एक खाली स्थान में प्ले और दूसरे में आपको क्या भरना था, यहाँ पर गिव भरना था। ये आपका सी सही हो जाता है। अगले क्वेश्चन को देखिए, ये भी आपका क्वेश्चन इसी तरह का है कि किसी व्यक्ति की कुछ करने की स्वाभाविक क्षमता और वह कितनी जल्द कुछ सीख सकता है खाली स्थान कहलाती है। तो ये आपका रिस्किलिंग कहलाता है, ठीक है। स्किलिंग, यहाँ पर इसको रिस्किलिंग नहीं बोला जाता, ये गलत है, इसको योग्यता बोला जाता है, ठीक है। ये आपका डी ऑप्शन सही हो जाता है। आगे देखिए अगले क्वेश्चन को, जो कि अगला क्वेश्चन जो छात्रों ने भेजा उसमें यहाँ पर पूछा गया था कि किसी व्यक्ति की भावनाओं को ठीक से समझने और प्रतिबद्धित करने की क्षमता को खाली स्थान कहते हैं, उसको भावनात्मक खुफिया बोला जाता है। Option number C correct answer हो जाता है। आगे देखिए अगले क्वेश्चन को, जो कि अगला क्वेश्चन इसमें पूछा गया था कि यहाँ पर कंट्रोल पैनल वायरिंग मध्य कंट्रोल ट्रांसफार्मर का वापरतात, इसका मतलब ता, इसका तात्पर्य क्या है? तो देखिए इसका तात्पर्य ये होता है कि to supply the power of the auxiliary circuit, मतलब कि इसके मध्य जो यहाँ पर सप्लाई है उसको यहाँ पर उन्नत करना। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सही हो जाता है बी हमारा करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए, जो कि अगला क्वेश्चन इसमें पूछा गया था कि ये भी आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया था अल्टरनेटर, आर्मेचर और रिएक्शन। यहाँ पर देखिए जो क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है ये आपका जो है हिंदी में यहाँ पर बिल्कुल इन्होंने गलत भेजा है, लेकिन इंग्लिश में आप पढ़ेंगे तो समझ में आ जाएगा। जिसमें कहा जा रहा है कि how to compensate to magnetizing effect due to armature reaction in an alternator. कहने का मतलब यहाँ पर कह रहा है कि जो अल्टरनेटर है और आर्मेचर रिएक्शन है उसके जो मध्य यहाँ पर होने वाली जो मैग्नेटाइजिंग है उसका यहाँ पर परिणाम कमी आपको क्या देखने को मिलेगा। तो देखिए इसमें जो आपका सही हो जाता है ऑप्शन नंबर सी, जिसको फील्ड एक्साइटेड टेंशन करंट के नाम से जाना जाता है। सी ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है।